तो प्रिंसिपल फेले तेरी में लूंगा मेरे पास तो सांडे का तेले डिसकारा बचकाना ये मेरा खेले हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सबसे फ़ले तो आप सभी को नमस्कार आदाप सच्रिया काल एंड वेलकम करता हूँ तो आप सभी का यूज ऑफ यू पे जहां कि आपके व्यूज बनेंगे हमारे न्यूज और इस न्यूज से रूबर होगे है आप सभी तो गाइस आज है 2 November 2021 और 2 November 2021 तक कि जितने भी Current Economic Affairs और Business Affairs होंगे उनके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो गाइस लेट्स मूव इट ओन गाइस तीन नम में 2020 का जो सबसे बड़ा अपडेट निकल कियाता है रिगार्डिंग Current Economic Affairs वो यह है कि RBI ने Prompt Corrective Actions के रिगार्डिंग जो फ्रेमवर्क है उसमें Modification लाया है अब यह प्रॉंप्ट करेक्टिव एक्षन जो है यह फ्रेमवर्क जो है यह क्या होता है देखो Prompt Corrective Actions जो होता है यह उन बैंक के लिए होता है जो बैंक लॉस में चल रहा है ठीक है उनके एसेट को लिकुड़ेट होने से बचाने के लिए यह डिस्टिजन यह फ्रेमवर्क में उनको डाल दी जाता है यह फ्रेमवर्क उन पर लागू होता है ठीक है एंड आप्टर दे किया गया है एंट फिलाल में एक बहुत बड़ा अपडेट भी निकल के आ रहा है सोर्सेस के शाब से कि एक देना इंडेना बैंक था इंडयन अवर्सीज वैंक था यह सारे बैंक जो है कुलनी के साथ पी ए एस स्यू बैंक रियो हैं यह क्या होने वाले हैं इन्वोक होने वाला है तो यह पहला करेंट एकनौमी का फिर्स था दो नौमर दो जारी किस के रिगार्डिंग में दूसरा जो सबसे बड़ा अपडेट इंकल कर आता है हमारी एकनौमी के रिगार्डिंग वो यह है कि राजी हुकमार ने मंगलवार को यानि की दो नुमर्दोजारीकिस को अपने बयान में कहा है कि हमारी अर्थवरस्ता फिलहाल के साल में 10 प्रतीसत या 10 प्रतीसत से जदा पढ़ोतरी करेगी तो ये इनका अनुमान है एक्सपेक्टेशन है बट क्या ये एक्सपेक्टेशन और सारे इस्टिूशन का है तो ऐसा कुछ नहीं है RBI ने और IMF ने एक्सपेक्टेशन लगाया है 10% का नहीं बलकी 9.5% का और इनका है कि 10% है 10% से ज़्यादा भी हो सकता है ग्रोथ एकनौमी का इनके पूश्ले हैं और देखते हैं किसका बात सही होता है IMF का RBI का या फिर इनका यानि की राजी हुकुमा जो की वाइस चेर्मेन है किसके निती आयो के प्लानिंग कमिशन के तो गाइस दूसरा बड़ा अपडेट निकल के आता है हमारी एकोनोमी के रिगार्डिंग अब करते हैं हम लोग बिजनेस आफियर्स के बारे में सो गाइस लेट्स मूव इट ओन है कि जो सबसे बड़ा अपडेट निकल के आता है बेस आफियर्स से रिगार्डिंग वो यह है कि जो इलॉन मस्क है टेसला के मालिक इनका जो नेट वर्थ है इनका जो वेल्थ है वो अब इनके भी वेल्थ से तीन गोना वेल्थ इसका बहुत चुगा कितना तो डॉलर 311 बिलियन यह ब्लूमबर्ग इंडेक्स बिलियर के रिपोर्ट के हिसाब से है ठीक है तो यह के वाले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल के आता है बेस आफियर्स का ऑफ थर्ड इस तब तक के लिए आप सभी को व्यूज ओफ यू के तरफ से बहुत सरा प्यार एंड धन्यवाद